हेलो तोस्तो आज मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ पोचट एग एड आवगाडो ओन टोस्ट घर पे कैसे बना है तो उसके लिए हमें एक पेन लेना है उसमें दो पीस ब्रेट इस तरह से कट करके अच्छे से टोस्ट कर देना है और हम एक लेंगे जो हम आवगाडो में निचोड़ेंगे मैश के दुए एक बॉल में आवगाडो लेकि लेमन इस तरह से निचोड़ देना है और उसे अच्छे से मेश करना है और उसके बाद हमने इसमें सॉल्ट डाना है और थोड़ा सा पेपर डाल दीजिए अगर आपके बाद पेपर नहीं हो भी चलेगा और उसके बाद आपको मेश के हुआ आफगाडो ब्रेट पे अच्छे से लगा देना है फिर हम फ्राइट के हुआ ओनियन डालेंगे और उसके बाद हम इसमें फ्राइट किये हुए गालिक भी एड़ कर देंगे कुछ इस तरह से अच्छे से डालिएगा और उसके बाद हम चैरी टमेट्र को कट कर दिया है स्लाथ पत्ते को भी हम छोटे चोटे पीसिस में कट कर देंगे ताकि टोस्ट में अच्छे से टिक जा तो यह हमें स्लाथ पत्ता कार दिया है फिर उसके बाद हम स्लाथ पत्ता और चैरी टमेट्र को उपर से कुछ इस तरह से डाल देंगे अच्छे से डालने के बाद हम पौचट एग की त्यारी करेंगे हमें एक फ्राइपिन ले देना है पानी के साथ और उसमें हमने थोड़ा सा विनेगर और सॉल्ट डाल देना है ताकि पौचट एग में थोड़ा सा टेस्ट अच्छा आए तो हमने डाल दी है और उसके बाद हमने दो एग लेने है जो हमें एक बॉल में तोड़ देने है कुछ इस तरह से एग को तोड़ने के बाद हमें उबले हुए पानी में उस एग को डाल देना है गैस सिम करके अगर आप उबलते हुए में डालोगे तो आपका पौचट एग अच्छा नहीं बनेगा तो आपको याद रखे गैस सिम करनी है और स्पून से आपको पूरे पानी को हिला के उसके बाद इस तरह से डाल देना है और इसे आपने छेड़ना नहीं है बिलकुल भी और उसे ए उपर लग देना है कुछ इस तरह से और थोड़ा सा शेशम सीट भी आपने उपर से छरक देना है जिसे हम वाइट तिल भी कहते हैं और इस रेसिपी को घर पे जुरू ठ्राइब करें आपको कैसा लगा प्लिस कमेंड करें शेर करें मेरे वीडियो को और सपोर्ट करें ऐस इसी ही नए नए रेसिपी और हेल्थी खाने के एक्सपेरिमेंट में करता रहता हूं तो फ्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें